Good morning, my dear students of class, nursery. So students, how are you? आशा करती हूँ कि आप सब लोग बहुत अच्छे हो, है ना? और ठीक से अपना पराई भी कर रहे हो. ओके, तो ये आपका रिविशन हिंदी राइम्स क्लास है. ओके, और आज का डेट क्या है बताओ? तो आज हम अपना पुराना एक राइम्स ही रिविशन करने वाले हैं. तो आप लोग के राइम्स बुक में, पेज नमबर 25 में एक राइम्स है, देखो. ये राइम्स. याद है आपको? यहाँ पर एक चुहा है, एक बिल्ली भी है. तो इसको लेके ही एक कविता है. तो चलो, आज हम इसको फिर से रिवाइस करेंगे. तो इस कविता का नाम क्या है? मेवे की चोडी. तो इसका नाम है मेवे की चोडी. तो लेट स्टार्ट. उपर मेवे का गोदाम. नीचे रहते चुहे राम. करते हैं चोडी का काम. खाते काजू और बदाम. जब आएगी बिल्ली रानी. मर जाएगी इसकी कहानी. तो चलो, फिर से एक बार इसको रिवाइस करते हैं. और ध्यान से सुनना. ठीक है? ओके. उपर मेवे का गोदाम. नीचे रहते चुहे राम. करते हैं चोडी का काम. खाते काजू और बदाम. जब आएगी बिल्ली रानी. मर जाएगी इसकी कहानी. उपर मेवे का गोदाम. नीचे रहते चुहे राम. करते हैं चोडी का काम. खाते काजू और बदाम. जब आएगी बिल्ली रानी. मर जाएगी इसकी कहानी. तो आप लोगों को आज का राइन्स कैसा लगा? आशा करती हूँ के आप लोगों को बहुत अच्छा लगा है. तो चलो और एक बार इसको हम रिभाइस करते हैं. चलो पुना इस कभिता को फिर से पाठ करते हैं. ओके? तो लेट्स स्टार्ट. सबसे पहले कभिता का नाम क्या है बताओ? मेबे की चोडी. और इस कभिता को आब हम पढ़ने वाले हैं फिर से एक बार. तो चलो शुन करते हैं. उपर मेबे का गोदाम, नीचे रहते चुहे राम. करते हैं चोडी का काम, खाते काजु और बादाम. जब आएगी बिल्ली रानी, मर जाएगी इसकी कहानी. ओके, तो हमारा आज का हिंदी राइन्स क्लास यहां तक था. तो आशा करती हूँ कि आप सब लोगों को बहुत ही पसंद आया है. और अच्छे से घर पे पढ़ना, बहुत मज़े से पढ़ना, तो जल्दी यह दिमाग में घुच जाएगा आपके. तो फाइदा किसका होगा? आपका. है ना? तो अच्छे से यह कभिता पढ़ना घर पे और घर पे ही रहना, खुद का ख्याल रखना और दूसरों का भी ख्याल रखना. ओके? So, thank you, my dear students of class nursery. Our today's Hindi Rhymes class is over. Thank you.